Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
सुप्रीमकोर्ट के राजस्थान में अरावली पर्वत मालाओं पर हो रहे अवैध खनन पर राज्य सरकार को दो दिन पूर्व अड़तालीस घंटे में अवैध खनन पूर्णतः बंद करने के आदेश दिए थे। आज अगर अवैध खनन की बात करें तो यह ऐसा नासूर बन चुका है जिस पर पूरी तरह बंद करवा पाना प्रशासन के लिए टेढ़ी खीर है। सुप्रीमकोर्ट द्वारा कराए गए सेटेलाइट सर्वे में पहाड़ों के पहाड़ गायब होना बताया गया, जिस पर सुप्रीमकोर्ट ने इस पर तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा कि माफिया हनुमान जी की तरह पहाड़ ही उठा कर ले गए। देखने वाली बात यह है कि हर साल हजारों टन पत्थर अवैध खनन का निकाला जा रहा है, लेकिन संबंधित विभाग चाहे खनिज विभाग हो या वन विभाग और police आंखें मूंदे बैठे हैं। Alwar जिले में भी हरियाणा क्षेत्र की लगती सीमा के आसपास काफी मात्रा में अवैध खनन होता है। हरियाणा में पूर्णतः अवैध खनन पर पाबंदी के चलते अवैध खनन तो Alwar में होता है और हरियाणा में लगे क्रैशरों में इसकी सप्लाई होती है। आज की अगर बात करें तो जब भी कभी इस तरह की सख्ती होती है तो कुछ समय के लिए अवैध खनन जरूर रुक जाता है। इससे माफियाओं की प्रशासनिक मिलीभगत सामने आती है। सुप्रीमकोर्ट द्वारा राज्य सरकार को दिए गए अड़तालीस घंटे के अल्टीमेटम के बाद अवैध खनन पर क्या रोक लगी, यह देखने के लिए हम Alwar के जटियाना गांव क्षेत्र में पहुंचे हैं। जटियाना गांव में आपको बता दूं, Alwar से लगती हुई सीमा से लगभग शहर से पाँच सात किलोमीटर आगे की तरफ है, जो सभी प्रशासनिक अधिकारियों के निगाह में भी रहता है और यहां अक्सर दिन रात यहां अवैध खनन देखा जाता था। लेकिन अगर पिछले दिनों की बात करें, पिछले कुछ समय से यहां अवैध खनन रुका हुआ है। कारण भले ही कुछ भी हो, अवैध खनन माफियाओं के प्रशासनिक स्तर पर मिली भगत कहें या प्रशासनिक दबाव कहें, फिलहाल अवैध खनन नहीं देखा जा रहा। यहाँ के स्थानीय एक निवासी, हम उनसे जानना चाहेंगे, आजकल अवैध खनन चल रहा है क्या यहाँ पर?
देखो जी सर जी, ऐसे गई साल ये जटियाना गांव है, उसमें एक आदमी मर गया दब के खान में से, जो उसमें बंदी है
जी ठीक है। हम्म तो इसमें क्या ये अवैध है या लीगल है या क्या लीज पर है या अवैध ऐसे ही चल?
वो सही है जी, ये कोई कोई लीद पे नहीं है।
अच्छा, तो ये कौन लोग हैं जो अवैध खनन
ये लोग अपने ये जटियाना का थोड़ी दूर का ही है, यही करें यहाँ का।
तो दिन रात यही काम करते हैं?
हाँ, ये दिन रात यही यही काम करे दिन रात, अब नहीं कर रहा।
अब इन दिनों आजकल बंद किया हुआ है।
हाँ, आजकल बंद है बाचक।
एक मजदूर भी मर गया था पहले।
हाँ, मर गया सब मजदूर मर गया, जब तो बंद हुआ ही है।
अच्छा, उसके बाद से ये थोड़ा सा डर गए।
हाँ, उसको उसका हाँ कोई कदे मदे करा फिर बात बंद होगा, फिर आप लग गा इस बीच संसार वो अपने वो भाग वाला आप भी लग गया, फिर बीच बंद ही है कुल मिला के।
हम्म हम्म जी। जो ये स्थानीय निवासी, इनका कहना है कि पिछले दिनों जब अवैध खनन के दौरान एक यहां मजदूर की खान में दबने से मौत हो गई थी, उसके बाद थोड़ा सा अंकुश लगा था। और अगर इन दिनों की बात करें, अवैध खनन की इन दिनों की बात करें, अड़तालीस घंटे में आखिर प्रशासन की सख्त कार्यवाही की वजह से अवैध खनन बंद हुआ या फिर प्रशासन द्वारा अवैध माफियाओं को सूचना दे दी गई कि इन दिनों अवैध खनन ना किया जाए। साफ साफ कहा जा सकता है कि अवैध माफियाओं की मिलीभगत कहें, प्रशासनिक स्तर पर मिलीभगत के कारण अवैध खनन बंद है या वाकई ही कंट्रोल हो चुका है अवैध खनन पर, यह देखने की बात है। फिलहाल अगर आज की स्थिति की बात करूं तो यहाँ जो अवैध खनन का क्षेत्र है जटियाना गांव है। जटियाना गांव में इन दिनों अवैध खनन फिलहाल अस्थायी रूप से तो हम बंद कह ही सकते हैं। Alwar जिले के भिवाड़ी, तिजारा, किशनगढ़, बानसूर, बहरोड़, मुंडावर सहित आसपास में होने वाले अवैध खनन पर अंकुश लगा पाना आसान नजर नहीं आता।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.